तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो, ये एक अच्छा सा क्वेश्चन है और इसको हम लोग करते हैं। इसमें ये कहते हैं कि mass density of a planet of radius R, ये जो पूरा का पूरा हरा वाला बनाया हूँ ये क्या है, प्लेनेट है यार प्यारे बच्चों, ठीक है। और इस पूरे प्लेनेट की, ये पूरे प्लेनेट की मास जो है वो वेरिएबल मास है, ये इसका सेंटर है, तो मास डेंसिटी वेरिएबल है। और कहता है as a function of R density जो होता है वो ऐसे वेरी कर रहा है, समझ में आया। तो ग्रेविटेशनल फील्ड मैक्सिमम कहाँ होगा, मतलब ये पूरा जो प्लेनेट है, ये जो पूरा यहाँ से तुम देखोगे ये वाला जो डिस्टेंस है पूरा, ये radius आर है भाई, तो ये radius आर का प्लेनेट है, ये radius आर है। अब यहाँ से ये radius आर है तो ग्रेविटेशनल फील्ड मैक्सिमम कहाँ होगा, इसको निकालने के लिए मैं एक छोटा सा ये ए, ए, एक छोटा सा स्फीयर कंसीडर कर लेता हूँ, इसके अंदर ये रेड वाला स्फीयर, ठीक है, और जो यहाँ से स्मॉल आर डिस्टेंस पर है ये, तो यहाँ पर जो ग्रेविटेशनल फील्ड की वैल्यू होगी, तो ये जो बाहर वाले बाहर वाले होते हैं, ये जो बिंदी बिंदी बना रहा हूँ, इनकी वजह से तो फील्ड होगा ही नहीं, सॉलिड स्फीयर है तो सॉलिड स्फीयर है तो जो बिंदी बिंदी वाले हैं इनकी वजह से तो फील्ड इस पॉइंट पे होगा नहीं। तो इसमें टोटल मास कितना आया होगा, इसमें टोटल मास जो है, टोटल मास इसमें जो आया होगा इस स्मॉल एम में, वो ये जो आर radius का है, आर radius में टोटल मास एम होगा, तो ये पॉइंट की तरह होगा। तो यहाँ ग्रेविटेशनल फील्ड की जो वैल्यू होगी सॉलिड स्फीयर के सरफेस पे ग्रेविटेशनल फील्ड क्या होता है, जी एम ओवर आर का स्क्वायर। तो ये अब ये जो फील्ड है वो मैक्सिमम कब होगी, तो सबसे पहले फील्ड निकालना है, उसके बाद आर के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव ले लेंगे और ये हमारा कहानी आ, मतलब स्मॉल आर की वैल्यू निकल जाएगी। तो चलो मान लेते हैं यहाँ से कुछ स्मॉल आर डिस्टेंस पर एक सेल, ये पूरा का पूरा ध्यान रखना कैपिटल आर है, ठीक है ना, तो ये पूरा का पूरा कैपिटल आर है, तो पूरा कैपिटल आर तो पूरा उसका सॉलिड स्फीयर है, हमें आ, हमें मैक्सिमम निकालना है। तो ये यहाँ से और <clears throat> ये यहाँ से बेसिकली हमने एक सेल कंसीडर कर लिया, एलिमेंट आर डिस्टेंस पे जाके, एक आर डिस्टेंस पे जाके हमने एक सेल कंसीडर कर लिया, यहाँ से हमने एक आर नहीं एक वेरिएबल अल, अलग से साइन कर देते हैं हम लोग, एक्स एक्स कंसीडर कर लेते हैं। तो एक्स डिस्टेंस पे जाके हमने एक सेल कंसीडर कर लिया जिसकी थिकनेस कुछ डी एक्स है, बात समझ में आया। तो इसके पास छोटा मास होगा D M, mass is equal to volume multiplied by density, तो मास इसका वॉल्यूम कितना हो जाएगा फोर पाई एक्स स्क्वायर, इसकी थिकनेस डी एक्स और density as a function of x रखूंगा तो वन माइनस एक्स का स्क्वायर अपन कैपिटल आर का स्क्वायर, ठीक है। अब हमारे पास एक छोटा सा आ, हाँ, यहाँ एक ध्यान देना है कि जो स्मॉल आर का हम लोग लिए थे, स्मॉल आर, ये वाला स्मॉल आर था, और इस स्मॉल आर की जो वैल्यू थी, ये जो स्मॉल आर का था, ये, ये वाला जो है ये स्मॉल आर का था, इसमें हमें मास कैलकुलेशन करना, this is the small R, ठीक है, जिसका मास स्मॉल एम है, ठीक है। और ये तो अब हमें इस डी एम का मास का लिमिट जाएगा, एक्स की लिमिट जाएगी x is equal to zero to x is equal to small R, तो ये जो स्मॉल एम की कैलकुलेशन हो जाएगी। बात समझ में आ गया सबको। कैपिटल आर एक लंबी कहानी है, उससे हमसे कोई मतलब नहीं है। तो डी एम की जो वैल्यू आ जाएगी, डी एम इजकल टू, ये इसमें मल्टीप्लाई कर दोगे तो फोर पाई, हाँ फोर पाई देखना, फोर पाई यहाँ रो नॉट भी कांस्टेंट है, तो फोर पाई रो नॉट, और यहाँ से एक्स से मल्टीप्लाई कर दूँ तो एक्स स्क्वायर माइनस एक्स की पावर फोर और R square that is the D X. ये स्मॉल मास है किस, किस स्ट्रिप का, डिफरेंशियल एलिमेंट सेल का। तो ये बेसिकली सेल का मास आया है भाई प्यारे बच्चों। अब मैं लिमिट लगा के इंटीग्रेट कर दूं, हमें वो स्मॉल आर तक मास चाहिए, तो जब एक्स की वैल्यू ज़ीरो थी तो मास की वैल्यू कितनी थी, ज़ीरो, तो एक्स की वैल्यू जब स्मॉल आर हुई तो मास उसमें एम आ गया, ठीक है। तो ये बेसिकली तुम देखोगे कि कितना मास आया, तो इधर मिला मास एम और इधर मिला फोर पाई रो नॉट, और ये इंटीग्रेट हो गया, तो ये इंटीग्रेट हो गया, तो ये एक्स की पावर थ्री बाई थ्री और माइनस एक्स की power five upon five R का स्क्वायर और लिमिट, आ, लिमिट गया ज़ीरो टू स्मॉल आर। तो फाइनली ये जो है स्मॉल आर का जो मास आ जाएगा वो आ जाएगा four pi rho naught, four pi rho naught, और यहाँ स्मॉल आर की पावर क्यू और थ्री माइनस स्मॉल आर की पावर फाइव आ जाएगा और ये फाइव कैपिटल आर का स्क्वायर। तो ये कुछ नहीं है, ये वो स्मॉल मास है, ठीक है। ये जो हमने अज्यूम किया था कि एज ए फंक्शन की यहाँ से ये जो सॉलिड स्फीयर था आर रेडियस का, उसका मास है प्यारे बच्चों। चलो भाई अब बात करते हैं ग्रेविटेशनल फील्ड उस सॉलिड स्फीयर पे is equal to G small M over R का स्क्वायर था, तो ये आ जाएगा जी स्मॉल आर स्क्वायर, और यहाँ से मैं इसकी वैल्यू रखूँ तो फोर पाई रो नॉट और बेसिकली ये आर की power Q upon three minus R की पावर फाइव और यहाँ से फाइव आर का स्क्वायर, ये वाला ये फाइव है, तो ये ब्रैकेट को मैं बंद कर देता हूँ। तो this is the general expression of gravitational field inside as a function of R, field as a function, field as a function of R हमने कैलकुलेट कर लिया, और ये एक वेरिएबल चीज़ है, आर पे डिपेंडेंट कर रहा है। अब, अब जे आर पे डिपेंड कर रहा है भाई, तो आ, हमें इसको मैक्सिमम निकालना है, चाहो तो यहाँ से आर स्क्वायर को अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो अंदर मल्टीप्लाई करते हैं तो ये क्या बनेगा कि four pi rho naught capital G और आर स्क्वायर से अंदर मल्टीप्लाई किए तो ये बनेगा आर बाई थ्री और माइनस यहाँ आर बाई आर की power three upon five R का square. This is the simplest form of the gravitational field. अब मैक्सिमम कहाँ होगी फील्ड, उसके लिए हाँ field will be maximum if इसका डेरिवेटिव ले लो, सबको आता है d over d r should be equal to zero. First derivative इसका जीरो होना चाहिए। तो अगर मैं इसका फर्स्ट डेरिवेटिव जीरो लेता हूँ तो देखो कितना आ जाता है, इसको डेरिवेटिव कर दो तो one by three minus three times R का स्क्वायर फाइव आर का square that is all equal to zero, मतलब one by three is equal to three R का square is equal to five times R square. तो हमें किसकी वैल्यू चाहिए भाई, तो हमें स्मॉल आर की वैल्यू चाहिए। तो स्मॉल आर की वैल्यू के लिए यहाँ आ जाएगा five R square upon nine और ये सब कुछ अंडर रूट रहेगा स्मॉल आर की वैल्यू। तो स्मॉल आर की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी यहाँ five by nine under root और ये कैपिटल आर रूट से बाहर आ जाएगा। तो this is the final solution of this problem. I hope कि आपको मज़ा आ गया होगा समझ के। तो thanks for watching this video. ऐसे हमारे वीडियो मतलब हमारे चैनल के साथ बने रहो और अच्छे से समझने की कोशिश करो। और this is the C option इसका मैच कर जाता है, ठीक है। Thanks for watching this video.